दोस्तों कैसे हो आप सभी, स्वागत है आपका अपने channel explain 4u में। दोस्तों class 10th NCERT book का आज हम एक ऐसा प्रश्न हल करने वाले हैं जहां पर आपको जो दिए गए समीकरण है ना, इन्हें रैखिक समीकरण युग्म में पहले तो बदलना है और फिर आपको x और y के मान निकालना है। जैसे कि यहाँ पर क्वेश्चन में कहा गया है, निम्न को रैखिक समीकरण युग्म में बदल कर हल kijiye. हल kijiye मतलब x और y के मान निकालिए। अब ये कॉम्प्लेक्स रूप में है, ये इतने आसान नहीं है कि आप इनको जल्दीबाजी में solve करके x और y के मान निकाल दो। यहाँ पर आपको इन्हें सबसे पहले रैखिक समीकरण युग्म बनाना है और फिर आपको विलोपन या फिर प्रतिस्थापन या वज्रगुणन विधि से उन समीकरणों को हल करके x और y के मान निकालने हैं। तो चलिए आज इस क्वेश्चन को देख ही लिया जाए, solve कर लिया जाए। बहुत बार आपने ऐसा बोला था कि ऐसे समीकरण आपको हल करने नहीं आते तो आप हमें बताइए सर, तो आज आपके लिए ये video मैंने बनाया हुआ है। तो यहाँ पर आपको दो समीकरण नज़र आ रहे होंगे। पहला समीकरण है पाँच बटे में x माइनस एक प्लस एक बटे में y माइनस दो बराबर दो, और दूसरा जो समीकरण है वो दिया है छः बटे में x माइनस एक माइनस तीन बटे में y माइनस दो बराबर एक। ये दो समीकरण दिए गए हैं। तो आपको पहले तो इन्हें नाम दे देना है समीकरण नंबर एक और समीकरण नंबर दो। तो यहाँ पर हम नाम रख देते हैं इनके। इसका नाम रखेंगे भाई समीकरण नंबर एक, क्योंकि ये पहला समीकरण है, और जो अगला समीकरण है उसका नाम रखेंगे समीकरण नंबर दो। दोनों समीकरणों के नाम हमने यहाँ पर लिख दिए हैं। यहाँ पर आपको एक सिमिलरिटी दिख रही होगी दोनों प्रश्नों में, दोनों समीकरणों में। क्या सिमिलरिटी कि यहाँ भी x माइनस वन है, यहाँ भी x माइनस वन है। तो कोई ऐसी चीज़ है जो कॉमन ली जा सके। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम किसी भी नंबर के गुणा में एक लिख सकते हैं। तो हम यहाँ कलाकारी ये करेंगे कि पाँच के गुणा में हम एक लिख सकते हैं, क्योंकि पाँच एक कम पाँच ही होगा। छः के गुणा में भी हम एक ही लिख देते हैं, क्योंकि छः एक कम छः ही होगा। यहाँ तो एक पहले से ही है, यहाँ तीन के गुणा में भी हम एक ले आते हैं। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, कॉमन चीज़ें हमें आंखों से नज़र आने लगेगी। कौन सी कॉमन चीज़ें कि देखो भैया समीकरण एक और दो में एक के बटे में x माइनस एक यहाँ भी है और एक के बटे में x माइनस एक यहाँ भी है, मतलब ये सिमिलरिटी हो गई दोनों समीकरणों में, एक समान बात हो गई कि एक बटे में x माइनस वन यहाँ भी है और एक बटे में x माइनस वन यहाँ भी है। तो हम इसे मान सकते हैं कि भाई माना कि जो एक बटे में x माइनस वन है उसे हमने मान लिया u, ए बी सी डी का u। आप चाहो तो एस टी है ना, डब्ल्यू जे वी, आप अपने हिसाब से कुछ भी मान सकते हो। मैंने यहाँ पे इसे u माना है, u और v में हम इसको solve करेंगे। तो ये जो कॉमन वैल्यू हमें यहाँ इन दोनों में नज़र आई, सिमिलरिटी नज़र आई, उसको नाम दे दिया u। तथा तथा हम एक और चीज़ लिखेंगे कि क्या और चीज़ सेम है, एक बटे में y माइनस दो यहाँ भी है और देखो एक बटे में y माइनस दो यहाँ पर भी है, तो इसे हम v मान लेंगे कि एक बटे में y माइनस दो, इसे मान लिया भैया v। अब लिखेंगे तो समीकरण, तो समीकरण एक व दो से, क्या करेंगे हम, ये जो मान है समीकरण एक और दो में रख देंगे, पुट कर देंगे। तो समीकरण एक और दो से पुट करने के बाद क्या आएगा वो यहाँ लिखेंगे हम। देखो दोस्तों क्या आएगा, ये आपका दिया है पाँच, तो हम सबसे पहले पाँच लिख देते हैं। साथ में ये जो पूरा वैल्यू है एक बटे में एक्स माइनस वन, इस पूरे वैल्यू को आपने बोला है यू, तो पाँच के साथ में ये जो पूरा वैल्यू है ना ये ये हो गया आपका you plus ये पूरा वैल्यू आपने क्या माना है, ये जो पूरा वैल्यू है एक बटे में वाई माइनस दो, ये आपने माना है v, तो इसे हम क्या लिखेंगे v, और बराबर में क्या है दो दिया है तो हमने दो लिख दिया। ये हमने समीकरण एक को देख के बनाया है कि पाँच तो समीकरण एक में लिखा ही था और ये पूरा वैल्यू हो गया u plus ये पूरा वैल्यू था v का, तो यहाँ पे v रख दिया और बराबर दो एज इट इज रख दिया। समीकरण एक को देख के हमने ये जो नया समीकरण u और v के फॉर्मेट में जमा लिया है। अब ऐसा ही हम समीकरण दो में भी मान रखेंगे कि छः दिया है तो हम यहाँ लिख देंगे छः, साथ में ये जो पूरा वैल्यू है ना एक बटे में एक्स माइनस एक, इसका वैल्यू है u जो आपने माना था, यहाँ पर प्लस नहीं आएगा माइनस आएगा। इसके बाद माइनस लगाना है और तीन तो यहाँ पर दिया है तीन, और एक बटे में y माइनस दो ये आपने माना है v की वैल्यू को, तो v रख देते हैं और बराबर में दिया है एक, तो ये यहाँ पर एक रख देते हैं। दोस्तों यहाँ पर ज़्यादा कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, हमने किया बस एक ही काम है कि जो u और v के मान है ना वो समीकरण एक और दो में रख दिए तो हमें कुछ नए समीकरण मिल गए जिन्हें हमने नाम दे दिया समीकरण नंबर, समीकरण नंबर तीन और समीकरण नंबर चार, ये हमने नाम दे दिए इनको। क्यों तीन और चार नाम दिए? क्योंकि एक दो और उसके बाद जो नए समीकरण बनेंगे वो तीन और चार ही बनेंगे, आगे गिनती बढ़ती रहेगी। तो यहाँ पर हमारे रैखिक समीकरण हमको प्राप्त हो गए हैं। इसे कहते हैं रैखिक समीकरण में बदलना। जो वैल्यूज़ आपको कॉमन नज़र आ रही है दोनों समीकरणों में, उनको u और v मान लेना और उन्हीं u और v को उन समीकरणों में पुट कर देना समीकरण एक और दो में, तो आपके रैखिक समीकरण आपको मिल जाएंगे। ये हो गए आपके रैखिक समीकरण युग्म, जिन्हें आप विलोपन विधि, प्रतिस्थापन विधि, वज्रगुणन विधि से हल कर सकते हो। चलिए अब इन्हें हल करते हैं हम विलोपन विधि से। यहाँ एक लाइन खींचेंगे। इतने हिस्से में हमने ये सीखा कि किन्हीं अजीब से दिखने वाले समीकरणों को रैखिक समीकरणों में कैसे बदलें, u और v मानकर उनको बदल लें, बदल लिया। अब इन्हें हल कर देंगे, जो हमारे रैखिक समीकरण है इनको हल कर देंगे विलोपन विधि से। क्या लिखेंगे? समीकरण तीन व चार से, भैया तीन और चार से, तो तीन और चार को लिखो पहले। ये रहा आपका तीन, समीकरण नंबर तीन जो कि पाँच you plus we बराबर में है दो, और अगला समीकरण चार है छः you minus तीन वी कितना है, छः you minus का तीन वी बराबर में है एक। यहाँ पर आपको लगानी है क्या, विलोपन विधि, विलोपन विधि लगानी है। ठीक है, आप पूरा लिख लीजिएगा कि समीकरण तीन और चार से विलोपन विधि करने पर, है ना, या विलोपन विधि द्वारा। तो विलोपन विधि में हम क्या करते हैं, दोनों समीकरणों में किसी नंबर से गुणा करते हैं। किस नंबर से करते हैं, देखो ध्यान से। इस पाँच का गुणा हम नीचे वाले समीकरण में करेंगे और इस छः का गुणा हम ऊपर वाले समीकरण में करेंगे। क्रॉस मल्टीप्लाई, पाँच का इधर नीचे कर दिया, छः का इधर ऊपर कर दिया, क्रॉस में। ठीक है, अब आपने यहाँ पर गुणा में नंबर लिख दिए हैं, अब इनका सामने सामने गुणा कर दो, कर देते हैं। छः का पाँच में गुणा करेंगे, छः पंजे तीस, यहाँ पे आ जाएगा तीस और साथ में है यू तो हम यू लिख देंगे, प्लस छः का वी में गुणा करेंगे तो छः वी आ जाएगा, छः का दो में गुणा करोगे तो छः दूनी बारह आ जाएगा। अब ऐसे ही आपको पाँच का गुणा भी सामने वाले समीकरण में कर देना है, कर देते हैं। पाँच का छः में गुणा करेंगे तो पाँच छंग तीस, साथ में यू है तो you minus पाँच तिया पंद्रह और साथ में वी है तो यहाँ पर आ जाएगा पंद्रह वी, ठीक है, बराबर पाँच एकम पाँच। विलोपन विधि हमें ये सिखाती है कि किन्हीं भी दो चरों के जो मान है वो बराबर हो जाएं। देखो ना, तीस यू यहाँ पर भी आ गया और तीस यू यहाँ पर भी आ गया, तो ये कट सकते हैं, बट अभी ये पॉजिटिव है दोनों तो कटेंगे नहीं, तो हमें क्या करना पड़ेगा, सभी के चिन्ह बदलने पड़ेंगे। तो हम एक लाइन खींचेंगे और यहाँ लिख देंगे घटाने पर, क्या लिख देंगे, यहाँ लिख देंगे घटाने पर। तो घटाते कैसे हैं, सभी चिन्हों को बदल देते हैं। ये प्लस है तो ये माइनस हो जाएगा, ये माइनस है तो ये प्लस में बदल जाएगा, ये पाँच प्लस का है तो ये माइनस हो जाएगा। सारे चिन्ह बदल जाएंगे। जब भी आप घटाते हो ना किसी समीकरण को, तो उस समीकरण के सारे चिन्ह बदल जाते हैं। जो प्लस है वो माइनस हो जाएगा और जो माइनस है वो प्लस हो जाएगा। चलिए अब हमारे लिए काटना आसान हो जाएगा। तीस यू में से तीस यू घटेंगे तो जीरो यू बचेगा, मतलब ये पूरा ही कट जाएगा, है ना। तीस यू में से पूरे के पूरे तीस यू चले गए तो जीरो पूरा कट जाएगा, तो इसे हमने कैंसिल आउट कर दिया है। देखते हैं प्लस का छः वी और प्लस का पंद्रह वी, तो इन्हें जोड़ लेना पड़ेगा क्योंकि प्लस प्लस होता है प्लस, पंद्रह और छः ये हो गए आपके कितने, इक्कीस, और साथ में दोनों के वी है तो वी कॉमन, यानी पंद्रह वी और छः वी मिलके हो गए इक्कीस वी, ओके, बराबर। यहाँ पर आपको घटाना है, बारह में से पाँच गए तो कितने बचेंगे, यहाँ बचेंगे दोस्तों सात बचेंगे। कितने बचेंगे, सात। यहाँ से अगर आप v का मान निकालो तो क्या निकलेगा, v बराबर सात तो है ही उधर, ये v के गुणा में जो इक्कीस है वो उधर जाके हो जाएगा भाग में इक्कीस, गुणा का नंबर बराबर के उधर जाके बट्टे में भाग में चला जाता है। अब काट देते हैं सात के पहाड़े से, सात एक कम सात, सात तिया इक्कीस, तीन बार में इक्कीस जो है कट गया है। तो यहाँ बधाई हो, v का मान आ गया है कितना, एक बटे तीन आ गया, v का मान आ गया एक बटे तीन। अब ये जो v का मान है आप समीकरण तीन या चार में रखोगे तो आपको u का मान भी मिल जाएगा। ठीक है, ये जो v का मान है आप समीकरण तीन या चार में रखोगे ना, इसमें या इसमें किसी भी समीकरण में रखोगे v का मान, u का मान भी आपको ऑटोमेटिकली मिल जाएगा। चलिए अब हम आगे solve करते हैं। जगह अपने पास कम है, थोड़ा सा इस कैमरे को इधर ले आते हैं।
दोस्तों यहाँ पर थोड़ी जगह की कमी है, इसलिए आप थोड़ा इधर एडजस्ट कीजिएगा। अब हमने v का मान तो निकाल लिया है, तो हम यहाँ लिखेंगे v बराबर एक बटे तीन, कहाँ रखोगे समीकरण तीन या चार में कहीं भी रख दो। तो हमें ये जो तीसरा समीकरण है ना, यह आसान लग रहा है, तो तीसरे में रखेंगे। समीकरण तीन में रखने पर, तीन में रखने पर अब समीकरण तीन उतार लेते हैं। अगर आपने इधर का लिखा हुआ है तो आपके पास समीकरण तीन लिखा हुआ डेफिनेटली होगा, जो कि हमें दिख रहा है पाँच you plus we बराबर दो। क्या दिया है समीकरण तीन है आपका पाँच you plus we बराबर में दो। ये समीकरण तीन था जो आपका बना हुआ था समीकरण तीन। इसमें v की जगह एक बटे तीन रख देते हैं, तो पाँच यू तो ऐसा ही रहेगा, प्लस v की जगह एक बटे तीन रखना है तो एक बटे तीन हमने रख दिया, v का मान रख दिया एक बटे तीन, बराबर में दो तो चल ही रहा है दोस्तों। ठीक है, आगे बढ़ेंगे। यहाँ पर ये जो एक बटे तीन है उधर जाके क्या हो जाएगा, माइनस का एक बटे तीन, तो पाँच यू बराबर दो, ये जो प्लस का एक बटे तीन है ये उधर जाके हो गया माइनस का एक बटे तीन, है ना, प्लस का एक बटे तीन उधर जाके हो गया माइनस का एक बटे तीन, चिन्ह बदल गया। पाँच यू तो ऐसा ही रहेगा। यहाँ पर आप क्या करोगे, गुणा करोगे तीन दूनी छः, छः में से एक घटाओगे पाँच बचेगा, कितना बचेगा पाँच, और बटे में तो तीन चल ही रहा है। या आप एलसीएम वेलसीएम लेकर करोगे तो आ जाएगा आपका पाँच बटे तीन। आगे बढ़ेंगे, यहाँ पर देखिए ध्यान से, ये जो पाँच गुणा में है ये बराबर के उधर कहाँ जाएगा, भाग में, तो इसे लिखेंगे क्या, u बराबर पाँच बटे में तीन, और ये जो u के साथ में ये पाँच था ना गुणा में था, जो कि उधर बराबर के उधर कहाँ चला गया, भाग में चला गया, नीचे चला गया बटे में, तो पाँच से पाँच कट गया। यहाँ पर क्या कितनी बार में कटेगा, पाँच से पाँच, एक बार में, पाँच के पहाड़े में पाँच एक बार में कटेगा, तो एक बार में कटा तो यहाँ एक बटे एक आ गया। तो यहाँ पर अपना u का मान आ गया दोस्तों निकल के, ये मान भी है एक बटे तीन ही, ये मान भी है कितना, एक बटे तीन ही। तो फाइनली हमारे u और v के मान आ गए हैं, जो कि दोनों मान है एक बटे तीन। अब आपको क्या करना है, ये जो मान आए हैं ना आपके एक बटे तीन, एक बटे तीन, u और v के समान मान आए हैं आपके, तो वो आप रख दो यहाँ जहाँ आपने माना था ना कि हमने माना था एक बटे में x माइनस एक बराबर u, देखो यहाँ रखने हैं u और v के मान यहाँ रखने हैं इस पोर्शन में, यहाँ पर जहाँ आपने माना था। चलिए अब मैं फटाफट से इस सबको इरेज कर रहा हूँ ताकि आपका ज़्यादा माइंड ख़राब ना हो, आप सिंपल वे में समझ जाओ। आप बस इतना याद रखो कि u और v के जो मान है, u और v के मान है वो एक बटे तीन आए हैं। दोस्तों यहाँ तक आप पहुँच गए हो कि जो ये समीकरण थे तीन और चार, इनको आपने हल किया विलोपन विधि से, तो आपको u और v के मान मिल गए जो कि एक बटे तीन थे। अब आपने क्या माना था, यहाँ लिखेंगे हमने, हमने माना था, क्या माना था वही लिख देंगे। हमने माना था कि u का मान है एक बटे में x माइनस एक। क्या माना था आपने कि एक बटे में x माइनस एक है ना, वो u माना था, और इधर क्या साइड में माना था एक बटे में y माइनस दो।
एक बटे में y माइनस दो, इसे माना था आपने v। इस बात से आप इनकार नहीं कर सकते क्योंकि आपने इधर सबसे पहले जब क्वेश्चन की शुरुआत की थी तो ये चीज़ आपने एज्यूम की थी, माना था आपने, तो इसी का हम यूज़ करेंगे। तो एक बटे में x माइनस वन तो यहीं रहेगा, एक बटे में x माइनस वन तो यहीं रहेगा। U का मान क्या है, u का मान है आपका निकाला हुआ मान है, देखो एक बटे तीन, तो यहाँ u की वैल्यू रख देंगे एक बटे तीन जो कि अपने पास आ गई है, कॉमा इधर भी सॉल्व करेंगे एक बटे में y माइनस दो वैसा का वैसा ही, यहाँ बराबर में v है तो v का मान भी अपन ने निकाला था एक बटे तीन, तो यहाँ पर भी रख देते हैं एक बटे तीन। अब हमने u और v के जो मान थे एक बटे तीन वो यहाँ रख दिए हैं। अब आपको इन्हें सेपरेटली अलग अलग सॉल्व कर लेना है और आपके x और y के मान आ जाएंगे। कैसे, क्रॉस मल्टीप्लाई करो यहाँ पर, तो तीन का एक में गुणा करोगे तो तीन एक कम तीन बराबर, इधर भी क्रॉस मल्टीप्लाई होगा, x माइनस एक का गुणा अगर एक में करोगे तो वही आ जाएगा दोबारा x माइनस एक ही, कॉमा इधर ये समीकरण अलग सॉल्व हो रहा है, इसको अलग से सॉल्व करो, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पर तीन एक कम, ये भी हो जाएगा तीन बराबर y माइनस दो का गुणा एक में करोगे तो वही आ जाएगा y माइनस दो। बधाई हो दोस्तों, आपके x और y के मान जल्दी ही आने वाले हैं। कैसे सॉल्व होगा आगे देखिए दोस्तों, आगे हम क्या करेंगे, तीन लिखा है तो तीन लिख देंगे, ये जो माइनस का एक है ना ये बराबर के उधर जाके होगा प्लस का वन है ना, प्लस का एक हो जाएगा और बराबर में x तो चल ही रहा है। यहाँ देखो तीन और एक को जोड़ोगे तो हो जाएगा चार, जो कि x का मान आ गया। बधाई हो, कॉन्ग्रेचुलेशंस। इतनी माथा जोड़ी करने के बाद x का मान निकल रहा है। जो आपके सवाल में x और y थे ना, अब उनके मान हमको मिलने वाले हैं। तो x का मान निकल गया चार, और इधर सॉल्व कर रहे हो ना जो आप समीकरण, ये y का मान देगा। कैसे, तीन है तो तीन लिख दिया, ये माइनस का दो जो है उधर जाके हो जाएगा प्लस का दो और बराबर में लिखा है y, तो यहाँ तीन और दो को जोड़ेंगे तो हो जाएगा पाँच, जो कि आ गया y का मान। ये आ गए आपके हल, यही आपके आंसर्स हैं दोनों। क्या कि x का मान है चार और y का मान है पाँच, है ना। ये आप स्क्रीनशॉट लेके रख लीजिए। तो दोस्तों जो आपको ये अजीब से समीकरण दिए थे, सबसे पहले आपने इन समीकरणों को रैखिक समीकरण के रूप में बदला और वहाँ से u और v का मान निकाला और वो u और v का मान यहाँ रख दिया जहाँ आपने एज्यूम किया था वहाँ, और फिर आपके सॉल्यूशन करने पे x और y के मान आ जाएंगे। थोड़ा सा कंफ्यूजन होगा मुझे पता है, लेकिन अगर आप थोड़ा भी कंफ्यूज हुए हो तो इस video को वापस एक बार देख लो। उम्मीद करता हूँ हंड्रेड परसेंट गारंटी देता हूँ कि आपको ये चीज़ समझ में आ जाएगी। स्टेप बाय स्टेप एक बार फिर बोल देता हूँ कैसे। दो अजीब से समीकरण दिए हैं, इनको हमने क्या करा, रैखिक समीकरण के रूप में बदला। कैसे बदला, जो चीज़ कॉमन दिख रही थी उन्हें u और v मान लिया। यहाँ पर आपको कॉमन क्या दिख रहे थे, एक बटे में x माइनस एक, यहाँ एक बटे में y माइनस दो, ये कॉमन दिख रहे थे दोनों अजीब से समीकरणों में, तो इन्हें u और v माना। तो हमारे जो समीकरण थे वो रैखिक समीकरण के रूप में पलट गए, बदल गए, और इसे फिर हम क्यों नहीं हल करेंगे, विलोपन विधि से हल कर लिया।
जहाँ से हमें u और v के मान मिल गए थे एक बटे तीन, एक बटे तीन, और जो हमने एज्यूम किया था उन मानों को वहाँ पर रख दिया है u और v के, और उनको solve करने पे हमारे x और y के मान आ गए थे। तो उम्मीद करता हूँ ये video आपको अच्छा लगा होगा। अब आप रैखिक समीकरण युग्म में बदलना सीख गए होंगे और बदल कर हल करना सीख गए होंगे और u और v के मान निकालना सीख गए होंगे। तो उम्मीद करता हूँ video अच्छा लगा होगा। अगर video अच्छा लगा तो एक Like कर दीजिएगा। और दोस्तों अगर आप विलोपन विधि और प्रतिस्थापन विधि सीखना चाहते हो तो आपको यहाँ पर video शो हो रही होगी, इन videos को क्लिक कीजिए और आप आराम से विलोपन विधि सीख सकते हैं बड़े आसान तरीके से। जी हाँ दोस्तों, विलोपन और प्रतिस्थापन विधि इन समीकरणों को हल करने के लिए एक आसान विधियाँ मानी जाती है। तो आप यहाँ पर क्लिक कीजिए और चले जाइए इन videos पर, देखिए उन videos को सीखिए। चैनल को subscribe करना मत भूलिएगा। Thank you so much.